अलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने iqneos 7 pro android माइल फोन में आप जो है maximum number of connection setting को आपने use कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह maximum number of connection setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहां पर वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने आपको आपको यह ओप्शन मिल जाएगा यह इसके अगले पेज में आपको यह option मिलेगा वाइफाई हाटिसपोर्ट इसे सेलेक्ट करना है अब इसके अगले पेज में आपको यह option मिलेगा यह maximum number of connection का इसे सेलेक्ट करना है अब यह पेज आपको ओपन हो जाएगा maximum number of connection का इस पेज में आपको एक से लेके 10 तक की करते हैं अगर आप इस सेटिंग को चेंज करते हैं मान लीजिए मैं इसे एक नंबर पर सेलेक्ट कर लेता हूँ तो अब यह सेटिंग कैसे काम करेगी कि आप जब भी अपने फोन का होटिसपोर्ट ऑन करेंगे ना तो आपके होटिसपोर्ट की साल कोई भी एक डिवाइस क दे दिये ठीक है तो यह सेटिंग जोने इस तरीके से काम कर दिया आपकी मैक्सिओन नंबर ऑफ कनेक्शन अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंटने का एक शौटकर तरीका बतायता हूँ आपके मॉइल फोन में इसके लिए आपको मॉइल फोन का सेटिंग पेज फिर से ओ एक शॉर्टकर तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंड देगा आपके मॉइल फोन में